अगर वक्त से पहले आपके बाल सफ़ेद होने लग गए हैं या डैमेज हो गए हैं या ड्राई हो रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह ताला की रहमत, करम और शुक्र के साथ आज की वीडियो शुरू करती हूँ। तो आज की remedy में मैं आपको एक toner बनाना सिखाऊंगी जो बहुत ही नेचुरल इंग्रेडिएंट से बना हुआ है और वो हमारे किचन में ही अवेलेबल होती हैं चीज़ें, घर की चीज़ों से ही बनेंगी, ज़्यादा महंगी भी नहीं है, अफोर्डेबल रेंज में बनेगा ये toner. केमिकल वाले toner लगाने से अच्छा आप नेचुरल toner लगाएं। तो वो कौन सा toner है और किस तरह बनाते हैं तो मैं आज आपको बताऊंगी। अच्छा जी, आपने लेना है एक गिलास पानी, उसमें आपने डालने हैं प्याज के छिलके। जी हाँ, आपने प्याज के छिलके डालने हैं। एक पूरे प्याज का आपने छिलका लेना है और उसे पानी में डाल दें। इसके बाद आपने डालनी है एक चम्मच पत्ती। पत्ती वो जिसे हम चाय बनाते हैं, पत्ती बालों के लिए बहुत अच्छी होती है, मैजिक की तरह बालों में काम करती है ये। इसके बाद आपने डालनी है एक टीस्पून इसमें कलौंजी। टीस्पून का आपने हिसाब रखना है, सारी चीज़ें टीस्पून के हिसाब से आपने लेनी है। इसके बाद आप इसे थोड़ा सा पकने देंगे तो आप देखेंगे कि प्याज अपना रंग छोड़ देगा पानी में। इसके बाद आप डालेंगे इसमें रीठा पाउडर, फिर आप डालेंगे आंवला पाउडर, इसके बाद आप डालेंगे शिकाकाई का पाउडर। ये सारी क्वांटिटी आपने एक जितनी ही लेनी है टीस्पून के हिसाब से एक गिलास पानी में। जब आप देखेंगे आधा ग्लास पानी रह गया तो आप इसका फ्लेम बंद कर देंगे। पहले अच्छे से आपने इसको पकाना है कि ये सारी चीज़ों के फ़वाइद इस पानी में आ जाएं। सारी चीज़ों ने अपने सारे फ़वाइद इस पानी में छोड़ दिए हैं। अब आपने इसको ठंडा करने के लिए छोड़ देना है। जब ये ठंडा हो जाएगा तो आपने इसे छान लेना है। फिर आपने इसको किस तरह लगाना है वो मैं आपको बताती हूँ। अच्छा जी, आपने इसको लगाना इस तरह है कि जब आप अपने बाल धोने लगेंगे उसके आधे घंटे पहले आपने इस toner को अपने बालों में लगाना है। इस तरह आप स्प्रे बोतल में डाल लें और जब ये ठंडा हो जाएगा फिर आपने अपने बालों में इसे अप्लाई करना है। आधे घंटे तक आपने इस toner को लगे रहने देना है। बालों में, जड़ों में अच्छी तरह से आपने इसको स्प्रे करना है। चाहे तो आप बालों की लेंथ पे भी लगा सकते हैं। फिर इसके बाद आपने अपने नॉर्मल शैम्पू से अपने बालों को धो लेना है। आपको इतने बेस्ट रिजल्ट्स मिलेंगे कि आप खुद हैरान हो जाएंगे। एक ही वॉश में आपको बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। आपके बालों को ये कर देगा बहुत स्मूथ, शाइनी और आपके बालों में जो ग्रे बालों का मसला हो रहा है वो भी आहिस्ता आहिस्ता ये toner ठीक करेगा। आपके डैमेज को ठीक करेगा बालों के। और भी बहुत सारे बालों के मसले होते हैं, ये toner उनको भी ठीक करता है। ये सारी चीज़ें बालों के लिए बहुत अच्छी होती हैं। बालों को बहुत तेज़ी से ये लंबा करता है toner. तो आप ज़रूर इस toner को ट्राई करें बनाकर, आपको बेस्ट रिजल्ट्स मिलेंगे। तो ये थी मेरी आज की वीडियो। उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो पसंद आई हो। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मिलती हूँ अपनी नेक्स्ट वीडियो में। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़, फ़ी अमानिल्लाह।